नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार और आप देख रहे हैं पहले देखो पहले सीखो यूट्यूब चैनल। क्या दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर से हाजिर हुआ हूं राजस्थान में किसान कर्ज माफी की लेटेस्ट अपडेट के साथ। दोस्तों, राजस्थान में मिले दो लाख तक के कर्ज माफ प्रमाण पत्र। क्या दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सात फरवरी से राजस्थान में किसान कर्ज माफी की प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी गई है। जैसे ही राजस्थान में किसान कर्ज माफी की प्रक्रिया शुरू की गई, वैसे ही किसानों के चेहरे जो हैं खिल उठे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बैनर देख सकते हैं, राजस्थान में किसान कर्ज माफी का जो प्रमाण पत्र है ये मंत्री द्वारा किसान को सौंपा जा रहा है। तो देख सकते हैं आप, राजस्थान में किसान कर्ज माफी की जो प्रोसेस है वो शुरू कर दी गई है। ये प्रोसेस जो है सात, आठ और नौ जनवरी, सॉरी सात, आठ और नौ फरवरी को चलने वाली है। तो दोस्तों, प्रत्येक जिले के शिविर के अंतर, प्रत्येक जिले की जो पंचायत समिति है उसके अंदर शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसके अंतर्गत उस जिले का जो मंत्री है उसके द्वारा किसानों को कर्ज माफी के जो आवेदन प्रमाण पत्र है वो वितरित किए जाएंगे और वो फॉर्म आपको भर के वहां पे जमा कराना होगा, तभी आपका किसान कर्ज माफ किया जाएगा। दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ ऑफिशियल न्यूज़ में क्या बताया गया है, क्या ऑफिशियल न्यूज़ आई है। दोस्तों, इसी तरीके की किसान कर्ज माफी से जुड़ी पल पल की अपडेट अगर आप फ्री में अपने मोबाइल में देखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है उस सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करके हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही उसके आगे जो बेल का आइकन है उसको दबा के ऑन कर लें, ताकि मैं जैसे किसान कर्ज माफी का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए और आप किसान कर्ज माफी से जुड़ी पल पल की अपडेट बिना किसी पैसे के निःशुल्क आप अपने मोबाइल में सबसे पहले देख पाएंगे। दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं ऑफिशियल न्यूज़ क्या है। देख सकते हैं एम जागरण की न्यूज़ हमारे सामने आई है आज आठ फरवरी को। देख सकते हैं, राजस्थान में मिले दो लाख तक के कर्ज माफ प्रमाण पत्र, किसानों के खिले चेहरे। जैसे ही राजस्थान में कर्ज माफी की प्रक्रिया शुरू हो गई है, वैसे ही किसानों के चेहरे पर एक अलग ही खुशी नज़र आपको यहाँ पे आती हुई नज़र आ रही है। देख सकते हैं यहाँ पे मंत्री द्वारा किसान कर्ज माफी का जो फोरम है वो वितरण किया जा रहा है। ये जो तस्वीर है ये अजमेर से हमारे सामने निकल के आई है। आप देख सकते हैं अजमेर जे एन एन। खान एवं गोपालन मंत्री प्रमोद जैन भाया ने कहा कि राज्य सरकार ने किसानों से वादा किया था कि उनके कर्ज माफ किए जाएंगे। हमने सरकार बनने के सिर्फ दो दिन में वादा पूरा किया, लेकिन थोड़ा सा विलंब हो गया। दो लाख कर्ज तक के दो लाख रुपए तक के कर्ज जो है माफ किए जा रहे हैं। राज्य सरकार किसानों को उनकी फसल की कीमत हाथों हाथ देने के लिए भी नया सिस्टम विकसित करने जा रही है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे खान एवं गोपालन मंत्री प्रमोद जैन भाया ने आज सरवाड़ के पास हिंगोनिया में आयोजित कार्यक्रम में किसानों को ऋण माफी प्रमाण पत्र वितरित किए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि राज्य सरकार किसानों की समृद्धि और आर्थिक उन्नति की सोच की कामना कर रही है। राजस्थान में लाखों किसान दो लाख रुपए तक के कर्ज माफ किए जा रहे हैं। लाखों किसानों के अजमेर में भी हजारों किसानों के कर्ज माफ होंगे। बिना किसी राजनीतिक भेदभाव किसानों को ऋण माफी योजना का लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि कृषि भूमि मंडी में फसल बेचने के तुरंत बाद उसका भुगतान मिले, उसका सही मूल्य मिले, उसके लिए नया सिस्टम विकसित किया जा रहा है। कांग्रेस सरकार द्वारा किसानों की उन्नति ही राज्य सरकार के कामकाज का मूल मंत्र है। भाया ने कहा कि पूर्ववर्ती सरकार द्वारा की गई ऋण माफी में बकाया छह हजार करोड़ रुपए का भुगतान भी वर्तमान सरकार द्वारा किया जाएगा। यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जैसा कि पिछली जो वसुंधरा सरकार ने सभी किसानों का पचास हजार रुपये तक का लोन माफ किया था, लेकिन उसके बाद जो डेढ़ लाख रुपए तक का लोन बच गया वो कांग्रेस सरकार कर रही है और पचास हजार रुपये जो वसुंधरा सरकार ने किए थे, इन दोनों कर्ज माफी को ऐड करके सिर्फ दो लाख तक किसानों के कर्ज माफ किए जा रहे हैं। कार्यक्रम में अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह राठौड़ ने कहा कि राज्य सरकार ने समाज के प्रत्येक वर्ग की तरक्की को ध्यान में रखकर विकास का खाका तैयार किया है। किसानों की कर्ज माफी के साथ ही राज्य सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि बिजली के दाम भी नहीं बढ़ाए जाएंगे, किसानों को विद्युत कनेक्शन भी जल्दी से जल्दी दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि बेरोजगारों को भत्ता, कॉलेज में लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा सहित कई ऐसे कार्य हैं जो सरकार ने शपथ ग्रहण के साथ किए थे। इन घोषणाओं में आमजन को राहत मिलेगी। कार्यक्रम को सीसीबी के अध्यक्ष मदन गोपाल चौधरी ने भी संबोधित किया। सहकारिता विभाग के अतिरिक्त निर्देशक जीएल गुप्ता ने बताया कि किसानों का 30 नवंबर 2018 तक का जो संपूर्ण कर्जा है वो माफ होगा। इसमें छोटे बड़े सभी किसानों को फायदा मिलेगा। भूमि विकास बैंक के द्वारा दिए गए कर्ज भी आप सभी के माफ होंगे। कार्यक्रम में जिला कलेक्टर विश्व मोहन शर्मा, सागर शर्मा, प्रधान धाकड़ शैलेंद्र सिंह शक्तावत सहित अन्य जनप्रतिनिधि एवं अधिकारी उपस्थित थे। ऋण माफी तो बताया किसानों के लिए सौभाग्यशाली। हिंगोनिया गांव के किसान रामस्वरूप, रामलाल और भैरू ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा किसानों की कर्ज माफी की घोषणा के लिए सौभाग्यशाली हैं। प्राकृतिक आपदाओं के कारण फसली ऋण को चुका नहीं पा रहे किसानों के लिए यह योजना वरदान बनकर सामने आई है। कर्ज माफी से किसानों को आर्थिक फायदा तो होगा, साथ ही उनकी जो मानसिक चिंताएं हैं, जो परेशानियां हैं, वो भी समाप्त हो जाएंगी।
जिले में तिरसठ हजार चार सौ ग्यारह किसानों का दो सौ सत्तावन करोड़ का जो कर्जा है वो माफ़ किया जा रहा है। जिला कलेक्टर विश्व मोहन शर्मा ने बताया कि राज्य सरकार की घोषणा की अनुपालना में 30 नवंबर 2018 तक पात्र रहे तिरसठ हजार चार सौ ग्यारह किसानों का लगभग दो सौ सत्तावन पॉइंट बाईस करोड़ का जो कर्ज है वो माफ़ किया जा रहा है। इसके तहत हिंगोनिया में आयोजित शिविर में 200 से अधिक किसानों को ऋण माफी के जो प्रमाण पत्र है वो वितरित किए गए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने ये अजमेर जिले से किसान कर्ज माफी की जो इन्फॉर्मेशन है निकल के आई है। दोस्तों मैं हर जिले की इन्फॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर उपलब्ध करा पाता हूँ। किसान कर्ज माफी से जुड़ी पल पल की अपडेट अगर आप देखना चाहते हैं और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई भी अपडेट आप मिस न कर पाएँ। दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही नए लेटेस्ट वीडियो अपडेट के साथ, तब तक के लिए बने रहिए पहले देखो पहले सीखो यूट्यूब चैनल में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, जय राजस्थान, जय जवान, जय किसान।